Hello everyone, welcome to foundation classes. My name is AMIT. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम पहले थ्योरी की क्लासें, यानी कि टॉपिक वाइज हम पहले थ्योरी करेंगे, देन उसके बाद उन टॉपिक वाइज ही उनके हम पी वाई क्यू क्वेश्चंस लेके आएंगे। P Y Q means previous year questions. और जो यहाँ पे मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा वो हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल होंगे जो पेपर के अंदर आए थे। तो आज जो मैं क्वेश्चंस आपके सामने लेके आया हूँ वो vygotsky theory से लेके आया हूँ। तो पहले को आप पहले तो इसलिए पहले तो आपको इसलिए पहले तो आपको प्लेलिस्ट में जाकर vygotsky theory को देखना है, देन उसके बाद आपको इस क्लास से प्रैक्टिस करनी है कि आपने जो पढ़ा है एक्चुअल में वो है या नहीं है, यानी कि आपको खुद का असेसमेंट करना है। और जो आज मैं क्वेश्चंस लेके आया हूँ ये दो हज़ार इक्कीस में, दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में जो सी टेट का पेपर वन हुआ था उसमें vygotsky theory के छब्बीस क्वेश्चन आए थे, यानी कि टोटल ग्यारह शिफ्ट हुई थी और उन ग्यारह शिफ्ट के अंदर vygotsky theory से टोटल ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चंस आए थे। तो आज हम उन क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है पीयर ग्रुप्स। तो पीयर ग्रुप्स के बारे में पूछा गया है। अब पीयर ग्रुप्स, देखिए मैंने आपको vygotsky theory आप जब पढ़ोगे तो मैंने आपको वहाँ पे बताया था जो पीयर ग्रुप्स हैं तो सोशलाइजेशन की कुछ एजेंसियाँ होती हैं, ठीक है। एक होती है प्राइमरी एजेंसी, एक होती है सेकेंडरी एजेंसी। तो मैंने बताया था आपको जो प्राइमरी एजेंसी होती है उसके अंदर आता है, प्राइमरी एजेंसी में मैंने बताया था कि फैमिली आती है, ठीक है। फिर मैंने सेकेंडरी एजेंसी के अंदर आपको बताया था जिसमें पीयर ग्रुप्स हो गए, फ्रेंड्स हो गए, स्कूल हो गया, और मैंने आपको वहाँ पे आपके नेबर्स हो गए, और वहाँ पे मैंने आपको ये भी बताया था कि अगर बेस्ट सेकेंडरी एजेंसी पूछे तो वो होगी स्कूल, ठीक है। तो चलिए अब हम क्वेश्चंस को देखते हैं। Peer group has a significant role in secondary socialization of childhood. देखिए इसने बोला है कि जो पीयर ग्रुप है उसका रोल होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है, ठीक है। और ये क्या है, सेकेंडरी सोशलाइजेशन की एजेंसी है। ये चीज़ क्या है, सही है। सेकंड देखो ऑप्शन तो आप फिर भी देख लीजिए, does not have any role, तो डज नॉट हैव का मतलब क्या हो गया, कोई रोल नहीं है, मतलब गलत हो गया क्वेश्चन। थर्ड है has a small role but insignificant. देखिए वहाँ पे वर्ड्स को आपको अच्छे से पढ़ना है। यहाँ पे देखो सिग्निफिकेंट नहीं लिख रखा, यहाँ पे इनसिग्निफिकेंट लिख रखा है, तो वैसे क्वेश्चन गलत हो गया। नेक्स्ट है is not a agency of secondary socialization. भाई सेकेंडरी सोशलाइजेशन की तो एजेंसी है ना, तो ये भी अपने आप में क्या गलत गलत हो गया। तो हमारा आंसर क्या आएगा, आंसर नंबर वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
A teacher facilitates the students in the teaching learning process through peer interaction and scaffolding. ठीक है, अगर जो टीचर है ना वो अधिगम प्रक्रिया में क्या कर रहा है, वो अंतःक्रिया कराकर एवं सहारा देकर, ठीक है, स्कैफोल्डिंग देकर, ठीक है, हेल्प करके बच्चों को पढ़ा रहा है। तो ये बोल रहा है कि the this learning process is based on, ये लर्निंग प्रोसेस है वो किस थ्योरी के ऊपर बेस्ड है। तो देखिए हमने ये चीज़ उस किसके अंदर पढ़ी थी, vygotsky theory के अंदर पढ़ी थी। अब वहाँ पे क्या होता है, अगर भाई पीयर इंटरेक्शन करते हैं, जो समकक्षी होते हैं वो आपस में पढ़ते हैं या फिर एक दूसरे की क्या करते हैं, हेल्प भी करते हैं। टीचर है वो भी क्या देता है, स्केफोल्डिंग ही देता है। तो स्केफोल्डिंग की बात किसने की थी, थी। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर थर्ड। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। According to Lev VYGOTSKY the zone of proximal development ZPD should be used for teaching and assessment, teaching only, assessment only और असर्टेनिंग फ्लूइड इंटेलिजेंस। देखिए ZPD के बारे में तो मैंने आपको बता दिया था, अब जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट होता है। चलिए मैं फिर से डिस्कस कर देता हूँ। देखिए मैंने वहाँ पे बताया था कि तीन लेयर होती हैं, ठीक है, तीन लेयर मैंने आपको बताई थी वहाँ पे। तो ये जो लेयर बताया मैंने यहाँ, यहाँ पे जो टास्क होते हैं ना, इन टास्क को बच्चे आसानी से कर लेते हैं। फिर मैंने बताया था यहाँ पे जो टास्क होते हैं उनको कर लेते हैं, बट उन्हें क्या होती है, थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है। उसके बाद मैंने ये जो डॉटेड लाइन है इसके ऊपर यहाँ पे टास्क बताए थे ताकि ये वो टास्क हैं जो बच्चे किसी की हेल्प से करते हैं, यानी कि स्केफोल्डिंग। और जो ये एरिया है ऊपर का, ये वाला एरिया, यहाँ पे जो टास्क है वो उनके, वो कर ही नहीं सकते, ठीक है, वो उनके माइंड से ऊपर है। तो ये होता है ZPD। तो ZPD के अंदर क्या आता है, ये वाला जो एरिया है ना, ये जहाँ पे वो कर लेते हैं डिफिकल्टी से बिना किसी की हेल्प से, और एक वो एरिया जो किसी की हेल्प से वो कंप्लीट करते हैं। तो ये दोनों एरियाज किसके अंदर आते हैं, ZPD के अंदर आते हैं। देखो according to Lev VYGOTSKY the zone of proximal development should be used for, किसके लिए यूज करना चाहिए? देखो टीचिंग के लिए तो होगा ही होगा, और किसके लिए भी होगा, असेसमेंट के लिए भी होगा, क्योंकि यहाँ से आपको क्या पता चलेगा अगर भाई बच्चे इस चीज़ को कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको बच्चों का भी आकलन हो जाएगा। और आप क्या कर रहे हो, बच्चों का आकलन करके किस में यूज़ कर सकते हो, उसको अपने टीचिंग में यूज़ करोगे। भाई बच्चों को अगर समझ में नहीं आ रहा तो आप क्या करोगे, उन्हें दोबारा स्टडी करवाओगे ना, दोबारा टीचिंग करवाओगे ना, तो दोनों के अंदर क्या हो जाएगा, इसका यूज़ हो जाएगा ZPD का। तो यही क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। A teacher gives a half done example to child while teaching a particular concept.
According, according to Lev VYGOTSKY, which of the following strategies is the teaching teacher using. ठीक है भाई, जो एक टीचर है ना वो क्या कर रहा है, उसने बच्चे को कोई क्वेश्चन देना था तो उसने क्या किया, उस क्वेश्चन को आधा सोल्व कर दिया खुद ही, हाफ पार्ट उसका खुद ही कंप्लीट कर दिया। और देन उसके बाद उसने क्या किया, बच्चे को क्वेश्चन आगे करने के लिए दिया, अब भाई आगे बताओ अब आगे क्या होगा। तो क्या कर रहा है यहाँ पे, वो क्या कर रहा है, वो vygotsky theory का यूज़ कर रहा है, वो बच्चे की हेल्प कर रहा है क्वेश्चंस को करने के लिए ताकि बच्चा आगे धीरे धीरे बढ़ सके। भाई बच्चा स्टार्ट नहीं कर पा रहा होगा क्वेश्चंस को, तो इसलिए उसने क्या किया, उस क्वेश्चन को हाफ पार्ट उसका खुद करके दिखा दिया, ऐसे होगा, और फिर पूछा आगे याद होगा, आ गया होगा ना, तो अब इसको आप खुद करिए। ठीक है, तो उसने इस तरह तरीके से बच्चे के साथ किया। तो ये क्या है, ये क्या है, स्केफोल्डिंग, यानी कि बच्चे की क्या कर रहा है, वो हेल्प कर रहा है क्वेश्चंस को करने के अंदर, ठीक है ना, क्योंकि बच्चा उसको नहीं कर पा रहा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following are primary socializing agency for children. देखिए वही questions आएंगे, बार बार रिपीट होके आएंगे। आप 26 questions को देखिए और उसके बाद बताइए जो मैंने आपको पढ़ाया था, जो मैंने नोट्स दिए थे, उसमें ये चीज़ें आई हुई हैं या नहीं आई हुई है। आप खुद अपना असेसमेंट कीजिए, ठीक है। यहाँ पे पूछिए प्राइमरी एजेंसी कौन सी होती है बच्चे के सोशलाइजेशन के लिए, यानी कि बच्चे के समाजीकरण की प्राथमिक संस्थाएं कौन कौन सी होती हैं। देखिए स्कूल एंड नेबर, भाई ये भी होता है, फैमिली भी होती है, ठीक है, मीडिया भी होता है कहीं ना कहीं, नेबरहुड और टीचर भी होते हैं, और फैमिली एंड नेबरहुड, नेबरहुड भी होते हैं। तो हम यहाँ पे पूछा है बेस्ट, हमें बेस्ट चूज करना पड़ेगा। तो देखिए हमने क्या पढ़ा था, स्कूल है वो सेकेंडरी होती है, और उसके बाद क्या होता है नेबरहुड, मैंने आपको उसके अंदर बता रखा है। स्कूल हो गया, पीयर ग्रुप्स हो गए, फ्रेंड्स हो गया, नेबरहुड हो गया, ये मैंने सेकेंडरी एजेंसी में बताए थे। और फैमिली मैंने किस में बताई थी, फर्स्ट एजेंसी के अंदर बताई थी। तो देखिए फैमिली और मीडिया है, तो मीडिया की वजह से क्या हो गया, गलत हो गया। नेबरहुड एंड टीचर्स है, टीचर्स की वजह से क्या हो गया, गलत हो गया। फैमिली एंड नेबरहुड कहीं ना कहीं ये ठीक है, लेकिन ये किसकी आ गई, फैमिली किस में है, प्राइमरी के अंदर है, और नेबरहुड क्या है, सेकेंडरी में है। लेकिन देखो इसने क्या पूछा है, primary socializing agency for children, तो क्या होगी यहाँ पे हमारी फैमिली होगी और साथ में क्या हो जाएगा हमारा आस पड़ोस, यानी कि नेबरहुड। भाई अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमें चूज करना है ना, तो क्या हो जाएगी फैमिली एंड नेबरहुड हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक बच्चा है वो क्या कर रहा है, देखिए child, I am not able to fix this part of the puzzle. जो बच्चा है वो बोल रहा है कि भाई मैं इस जो पजल है इसको मैं सोल्व नहीं कर पा रहा हूँ। तो टीचर बोलता है which piece should come here, यानी कि बच्चे की वो हेल्प करता है, ठीक है। Which piece should come here as these are the legs of the cat, अगर ये जो बिल्ली है उसके पैर हैं तो यहाँ पे कौन सा सेट होगा, ठीक है, इस तरीके से उसने पूछा। तो यहाँ पे क्या हो गया, पॉज मतलब पंजे, ठीक है। फिर टीचर कहता है good, which piece like a paw, कौन सा टुकड़ा पंजे जैसा दिखता है? तो बच्चे ने बता दिया यह यह दिखता है। तो कहने का मतलब क्या है, वो बच्चे से एक एक स्टेप सोल्व करवा रहा है, एक एक स्टेप को सोल्व करने में हेल्प कर रहा है, बच्चा क्वेश्चंस को स्टार्ट ही नहीं कर पा रहा। तो इसलिए उसने क्या किया, उस चीज़ को एकदम खुद स्टार्ट करके बताया और बच्चे को एक एक स्टेप लेके आगे बढ़ा रहा है। तो यानी वो क्या कर रहा है, बच्चे की हेल्प कर रहा है, क्या कर रहा है, स्केफोल्डिंग कर रहा है। तो किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, स्केफोल्डिंग का। सीधा सा आंसर हो गया हमारा। ठीक है, देखिए आपको questions को समझना है कि एक्चुअल में वो questions में कह क्या रहा है, क्योंकि ये सब अप्लाइड क्वेश्चन है, ये फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं है। अब जेड पी डी किसने दिया इस टाइप की क्वेश्चन नहीं है, ये सारे के सारे अप्लाइड क्वेश्चन है। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Lev Vygotsky theory of cognitive development is situated in the, कहाँ पे है देखिए, सोशियो कल्चरल पर्सपेक्टिव से, साइकोसेक्सुअल पर्सपेक्टिव से, बिहेवियरिस्टिक पर्सपेक्टिव से और हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से। तो देखिए मैंने आपको बताया था, अब वाइगोत्स्की ने कौन सी थ्योरी दी थी, socio-cultural theory दी थी, socio-cultural theory, ठीक है, यही दी थी ना। और मैंने क्या बताया था कि ये जो थ्योरी है ना, ये अपने आप में किसकी थ्योरी है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट की। बस फर्क इतना है कि इसने यहाँ पे बोला था, वाइगोत्स्की ने बोला था कि जो बच्चे का मानसिक विकास है, संज्ञानात्मक विकास है ना, वो समाज और संस्कृति की हेल्प से होता है। बच्चा पहले समाज और अपनी संस्कृति से सीखता है और उसके बाद उसे क्या होता है, ब्रेन डेवलप होता है। तो ये किसकी थ्योरी हो गई, सोशियो कल्चर पर्सपेक्टिव की थ्योरी हो गई। ठीक है ना। आप ये कंफ्यूज मत हो जाना यार, लेव वाइगोत्स्की ने कोई कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी थोड़ा ना दी थी भाई, इसी थ्योरी का दूसरा नाम है कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी। ठीक है, यानी कि वाइगोत्स्की की जो socio-cultural theory है, इसी थ्योरी को बोलते हैं वाइगोत्स्की की कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर फर्स्ट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। Khalistan is the primary agency of socialization of children. देखिए प्राइमरी एजेंसी पूछा है तो ऑप्शन देखिए, स्कूल है, मैंने इसके सेकेंडरी में बताया, मास मीडिया नहीं है, रिलीजन नहीं है, तो क्या बच गया हमारे पास, फैमिली। और मैंने क्लियरली आपको बताया है, मैं फिर बता देता हूँ, अगर जो प्राइमरी एजेंसी है उसके अंदर आती है आपकी फैमिली, और जो सेकेंडरी एजेंसी है उसके अंदर आएगा आपका स्कूल, फ्रेंड्स, आपका पीयर ग्रुप्स एंड नेबरहुड। ठीक है, ये चीज़ हमने पढ़ी थी। देखिए यहाँ पे एक होती है एक्टिव और एक पैसिव एजेंसी। ठीक है, अब देखिए वो पूछ ले एक्टिव एजेंसी कौन सी है, पैसिव एजेंसी कौन सी है। तो देखिए प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों एजेंसी है ना, हमारी एक्टिव एजेंसी होती है, यानी कि जहाँ पे बच्चा कन्वर्सेशन करता है दूसरों के साथ, इंटरेक्शन करता है दूसरों के साथ, बातें करता है दूसरों के साथ। और एक होता है पैसिव एजेंसी। पैसिव एजेंसी का मतलब होता है वो बच्चा एकदम शांत रहेगा, जैसे लाइब्रेरी।
तो लाइब्रेरी जो है वो पैसिव एजेंसी का एग्जाम्पल है। सोशलाइजेशन तो वहाँ पे भी हो रहा है भाई, बच्चे तो और भी हैं, वो वहाँ पे जाके कोई अकेला थोड़े ना पढ़ रहा है, तो सोशलाइजेशन तो उसका हो रहा है, लेकिन वो किस वजह से हो रहा है, पैसिव एजेंसी है वो, क्योंकि वहाँ पे बच्चा चुपचाप अकेले बैठ के पढ़ता है, वो किसी से बातें नहीं करता है, किसी से इंटरेक्शन नहीं करता है, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया क्वेश्चन नंबर एट, और आंसर हमारा क्या हो जाएगा, फैमिली। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Who proposed the term zone of proximal development. देखिए आ गया ना क्वेश्चन, किसने दिया था zone of proximal development, Lev VYGOTSKY ने दिया था। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, आंसर नंबर क्या हो जाएगा इसमें हमारा आंसर नंबर टू। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम आगे। यहाँ पे ये बोल रहा है अक अमन है ना एक पहेली को टुकड़ों को ठीक लगाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वह सही जगह पर सही हिस्सों को फिट करने के लिए संघर्ष करता है। कैसे, क्या और क्यों के रूप में उसकी माँ उसे क्या देती है, संकेत प्रदान करती है। तो सीधी सी बात है, वही हेल्प कर रही है उसकी माँ। बच्चा वो पजल को सोल्व नहीं कर पा रहा है, जैसे ऊपर क्वेश्चन आया था वही क्वेश्चन यहाँ पे आ गया है। Aman is trying, trying to fix the piece of a puzzle but he is struggling, struggling to fit the correct part of the right places. His mother provides hints and cues in the form of how, what, why. तो अकॉर्डिंग टू लेव वाइगोत्स्की ये क्या है हमारा, act as a scaffold for learning, यानी जो उसकी माँ है वो क्या कर रही है, बच्चे को स्केफोल्डिंग दे रही है, उसकी हेल्प कर रही है, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर नंबर थ्री। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम। In VYGOTSKY theory assisted discovery is aided by, ठीक है ना, यानी सहायक खोज। तो क्या होती है असिस्टेड डिस्कवरी, क्या होती है, सहायक खोज। सहायक मतलब किसी की सहायता से, किसी की सहायता से, हेल्प से, ठीक है। तो इसमें क्या जाएगा हमारा आंसर, देखिए कोग्निटिव कन्फ्लिक्ट है भाई, द्वंद्व थोड़ी ना है, नहीं हो सकता। पीयर कोलैबोरेशन है, यानी सहपाठी के सहयोग से, ये कहीं ना कहीं हो सकता है। पेयरिंग ऑफ स्टिमुलस रिस्पॉन्स, ये तो थ्योरी अलग हो गई। रेनफोर्समेंट स्किनर ने दिया था, ये भी अलग हो गई। तो हमारे क्या पास क्या बचा, पीयर कोलैबोरेशन, ठीक है, यानी कि अपने सहपाठी की सहयोग से बच्चा क्या कर रहा है, डिस्कवरी कर रहा है, असिस्टेड डिस्कवरी कर रहा है, ठीक है। तो आंसर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर नंबर टू। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं हम आगे। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, Khalistan refers to the learning that children undergo when they enter social institution such as school, ठीक है, यानी कि बच्चा सीखने के लिए जा रहा है और कहाँ पे जा रहा है, स्कूल में जा रहा है, सोशल इंस्टीट्यूशन है स्कूल, उसके अंदर जा रहा है। तो यहाँ पे पूछ लिया स्कूल क्या है, जहाँ पे बच्चा पढ़ने जा रहा है वो क्या है, किसके अंदर आएगा, वो आएगा सेकेंडरी सोशलाइजेशन के अंदर। मैंने आपको इस चीज़ के बारे में बताया था। अब स्कूल किसके अंदर आता है, आपकी सेकेंडरी एजेंसी के अंदर आता है। तो ये क्या हो जाएगा, आपका सेकेंडरी सोशलाइजेशन हो जाएगा। यहाँ पे प्राइमरी सोशलाइजेशन में क्या जाएगा, सेम वही चीज़ें जो मैंने आपको बताई थी, फैमिली आ जाएगी, ठीक है ना। देखिए हाँ चलिए आगे देखते हैं, आगे क्वेश्चन आएगा तब बात करते हैं। और उसके बाद देखिए मैचुरेशन ही तो अलग चीज़ हो गई। पैसिव सोशलाइजेशन का एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया, वो क्या होगा, लाइब्रेरी होगा।
ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। Private speech in vygotsky theory, जो प्राइवेट स्पीच है vygotsky theory के अंदर वो क्या है, देखो, is indicative of children egocentrism. देखिए इगोसेंट्रिज्म किसने दिया था, हमने बात की थी, तो पियाजे की थ्योरी के अंदर था ये वर्ड तो, ठीक है ना। Hinders children action and behaviour, ठीक है, यानी बच्चों के क्रियाकलाप और व्यवहारों का अवरोधक, यानी कि रोकता है उन्हें, ये भी नहीं हो सकता। Helps children to regulate their behaviour while doing complex task, जब बच्चा कठिन कार्य करता है तो जो, अ, प्राइवेट स्पीच है वो ब-, क्या करती है, बच्चे की हेल्प करती है उसके बिहेवियर को रेगुलेट करने के अंदर। और यही चीज़, चीज़ हमने vygotsky theory के अंदर पढ़ी थी। अगर जो बच्चा प्राइवेट स्पीच या इनर स्पीच है उसका यूज किस लिए करता है, अपने बिहेवियर को रेगुलेट करने के लिए, अपने आप को एक सही दिशा देने के लिए। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर नंबर 3, ठीक है ना। नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following is a primary agency of socialization for children. फिर वही क्वेश्चन आ गया, रिपीट होके, रिपीट होके, फिर वही क्वेश्चन आ गया, रिपीट होके। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, फैमिली होगा, सीधी सी बात है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम। A mathematics teacher is using more skilled peer to support and guide the other students. Which theoretical frame is she trying to apply in the class? ठीक है, एक जो मैथ का टीचर है वो अपने से ज़्यादा स्किल जो, न, बच्चे हैं ना उनको क्या कर रहा है, दूसरे बच्चों को गाइड करने के लिए उनकी हेल्प ले रहा है, ठीक है ना। यानी कि जो बाकी बच्चे, बच्चे हैं उनको कौन पढ़ा रहा है, जो स्किल्ड पीयर्स है ना, उनके जो स्किल्ड समकक्षी हैं, जो उनसे ज़्यादा होशियार हैं या जिन्हें ज़्यादा पता है, तो उनकी हेल्प से वो टीचर क्या कर रहा है, उन्हें पढ़ा रहा है। तो किस थ्योरी का यूज़ कर रहा है, तो देखिए इसमें क्या जाएगा, लेव vygotsky theory of social constructivism. क्योंकि देखो जब बच्चे ग्रुप में पढ़ते हैं ना, एक दूसरे की हेल्प लेकर पढ़ते हैं ना, तो क्या कर रहे हैं वो, उनका सोशलाइजेशन हो रहा है, उनका समाजीकरण हो रहा है, ठीक है ना। तो ये समाजीकरण की थ्योरी किसने दी थी, लेव वाइगोत्स्की ने दी थी। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर 1। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following is the basis of Lev Vygotsky views on development. ठीक है, यहाँ पे इसने पूछ लिया बच्चों के विकास के लिए जो लेव वाइगोत्स्की है ना उसकी थ्योरी किस सिद्धांत पर आधारित थी। तो देखिए मैच्योरेशन एंड कल्चर, मैच्योरेशन के बाद पियाजे की थी, ठीक है, गलत हो गया। लैंग्वेज एंड फिजिकल वर्ल्ड, देखिए मैंने आपको बताया था जो लेव वाइगोत्स्की है उसने अपनी थ्योरी के अंदर तीन चीज़ों की बात की थी। एक तो लैंग्वेज की बात की थी, एक सोसाइटी की बात की थी, और एक किसकी बात की थी, कल्चर की बात की थी। देखिए ये चीज़ें मैंने थ्योरी के अंदर एज इट इज़ लिख रखी हैं, बहुत अच्छे से लिख रखी हैं। आप उन नोट्स को अच्छे से पढ़िए जो भी आपने बन-, बनाए हैं, और अगर आपने नहीं बनाए हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ से उस थ्योरी को पहले देखिए और उसके बाद इन एमसीक्यू को करिए आप, ठीक है। आप में खुद कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि ये सारे ओरिजिनल क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट ऑप्शन देखिए, लैंग्वेज एंड फिजिकल वर्ल्ड। तो लैंग्वेज तो ठीक हो गया, लेकिन फिजिकल वर्ल्ड क्या हो गया, गलत हो गया।
लैंग्वेज एंड कल्चर, तो देखिए लैंग्वेज भी आ रहा है और कल्चर भी आ रहा है, दोनों चीज़ इसने कही थी, तो ये क्या हो गया, सही हो गया। और यहाँ पे देखिए लैंग्वेज एंड मैचुरेशन, फिर मैचुरेशन आ गया, तो ये क्या हो गया, मैचुरेशन की वजह से गलत हो गया। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर नंबर थ्री। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं हम, in the concept of zone of proximal development, यानी कि जेडपीडी, तो किसने दिया था, वाइगोत्स्की ने दिया था। Proposed by Lev VYGOTSKY, the term proximal indicates that assisted provided Khalistan learners current competence, यानी कि यहाँ पे इसने बोला है लेव वाइगोत्स्की के निकटस्थ विकास का जो क्षेत्र है सिद्धांत में शब्दावली क्या है, निकटस्थ, दर्शाती है कि दी गई सहायता शिक्षार्थी की वर्तमान दक्षता की तुलना में क्या है, गोज जस्ट बिलो यानी कि नीचे है, गोज जस्ट बियॉन्ड यानी कि कुछ ऊपर है, इज लीनियर विद मतलब सेम सेम उस पे है, इज फार बियॉन्ड यानी क्या है, बहुत ऊपर है, ठीक है ना। तो देखिए इसके अंदर क्या होगा आंसर, हमने देखिए जेड पी डी जब पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था, तीन लेयर मैंने बताई थी, ये वाली, ये वाली, यहाँ पे डॉटेड लाइन है, और एक ये वाली बताई थी मैंने। यहाँ पे टास्क है वो आराम से कर लेता है, यहाँ वाले जो टास्क है वो कर लेता है लेकिन थोड़ी डिफिकल्टी से करता है, ये बताया था ना। और यहाँ पे है जो टास्क उनको क्या कर रहा है वो स्केफोल्डिंग्स यानी किसी की हेल्प से कर रहा है। तो इसने जेडपीडी के बारे में पूछा जो प्रोक्सिमल है वो क्या है, वो होता है गोज जस्ट बियॉन्ड, यानी कि जो उसकी दक्षता है उससे कुछ ऊपर है, तभी तो उसे हेल्प की जरूरत पड़ी ना, ठीक है ना। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर नंबर टू। अब जो उसका जो दक्षता है उससे क्या है, उसका लेवल, क्वेश्चंस का लेवल क्या है, थोड़ा सा ऊपर है, और इसीलिए तो उसे हेल्प की जरूरत पड़ी ना। तो जेडपीडी के अंदर प्रोक्सिमल का मतलब क्या है, गो जस्ट बियॉन्ड, यानी कि उसकी दक्षता से कुछ ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर सेकंड। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Akram instructing himself while assembling a set of blocks. In light of Lev VYGOTSKY theory, Akram is engaging in Khalistan speech. ठीक है ना। देखिए अकरम किसी एक ब्लॉक के समूह के साथ खेलते हुए स्वयं को क्या कर रहा है, निर्देश दे रहा है। भाई वो अटक गया होगा, वो चीज़ों को नहीं कर पा रहा होगा, फ्रस्ट्रेशन में आ गया, तो क्या कर रहा है, वो खुद को बोल के खुद को निर्देश दे रहा है। जैसे एग्जाम सेंटर में जब बच्चे एग्जाम, जब रिटर्न एग्जाम देते हैं तो काफ़ी बार काफ़ी बच्चों की आदत होती है कि वो बोलते बोलते लिखते हैं या बोल कर लिखते हैं, तो क्या कर रहे होते हैं, खुद को निर्देश दे रहे होते हैं। तो इन्होंने पूछा है जो लेव वाइगोत्स्की है उसके अकॉर्डिंग बच्चा क्या कर रहा है, भाई वो प्राइवेट स्पीच का यूज़ कर रहा है, ठीक है ना। क्योंकि प्राइवेट स्पीच का यूज़ कब करते हैं बच्चे, अपने आप को निर्देश देने के लिए, अपने बिहेवियर को रेगुलेट करने के लिए। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर टू। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
Khalistan occurs within the family when children first learn their individual identity, acquire language and develop initial cognitive skills. देखिए, परिवार में आरंभ में होने वाली वह प्रक्रिया जिसमें बच्चे अपनी व्यक्तिगत पहचान जानना शुरू करते हैं, भाषा सीखते हैं और आरंभिक संज्ञानात्मक कौशल विकसित करते हैं, वो क्या कहलाती है? तो देखिए, फैमिली की बात आ गई तो क्या होगी? प्राइमरी सोशलाइजेशन होगा, क्योंकि बच्चे के लिए सबसे पहले क्या है? फैमिली है। जब बच्चा पैदा होता है तो सबसे पहले किससे मिलता है? वो अपनी फैमिली से ही मिलता है ना। और वहीं पे क्या होता है, उसको अपनी आइडेंटिटी मिलती है, वहीं पे वो लैंग्वेज सीखता है, भाषा सीखता है, ठीक है ना। और वहीं से उसका क्या होता है, मानसिक संज्ञानात्मक कौशल है, उसका विकास होना स्टार्ट होता है। तो फैमिली किस में आ जाएगी? हमारी प्राइमरी सोशलाइजेशन के अंदर आ जाएगी। तो हमारा आंसर क्या हो गया? आंसर नंबर वन। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। The concept of zone of proximal development has been proposed by, भाई वही पूछा है जेडपीडी किसने दिया था, किसने दिया था? लेव वाइगोत्स्की ने दिया था। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? आंसर नंबर फोर। नेक्स्ट है, which statement correctly lays out the fundamental principle of Lev Vygotsky theory. तो निम्नलिखित में से लेव वाइगोत्स्की के मूल सिद्धांत को सही मायने में कौन सा दर्शाता है? तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन है हमारे पास, learning is a unconscious process, गलत हो गया। Learning is a social activity, भाई लेव वाइगोत्स्की ने किसके बारे में बात की थी? सोशल के बारे में, सोशलाइजेशन के बारे में तो बात की थी ना। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। चलो नेक्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं। Learning is genetically programmed, genetically मतलब हेरिडिटी का रोल आ गया, तो ये बात वाइगोत्स्की ने तो नहीं की थी, अगर हेरिडिटी का रोल होता है। लर्निंग इज डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस, ये तो वैसे ही गलत हो गया। लर्निंग को डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस थोड़ी ना है, इंसान तो हमेशा सीखता रहता है ना, हर पल इंसान कुछ ना कुछ सीखता है ना, तो ये स्टेजेस में थोड़ी ना हो सकती है, क्योंकि स्टेजेस में होगी तो डिसकंटिन्यूअस होगी, ठीक है ना, तो डिसकंटिन्यूअस है ही नहीं, ठीक है ना। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Answer number second, learning is a social activity. चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Schools teach new behaviour and rules to children and expect them to act accordingly. The school is acting as an agency of, भाई वही क्वेश्चन है। देखो बार बार एज इट इज और वो के वो ही क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, आंसर हमेशा सेम है, बस उन्होंने क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा देते हैं, समझ रहे हो ना आप। अप्लाइड क्वेश्चन है ये, इसी तरीके से वो आपको एग्जाम्पल देके क्वेश्चंस देंगे। अगर आपके माइंड में कंसेप्ट क्लियर है, जो चीज़ें मैंने करवाई हैं नोट्स में वो अच्छे से आप बार बार रिपीट कीजिए, कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि मैंने वहाँ पे इसी तरह के एग्जाम्पल लिए हैं, अपने लोकल लैंग्वेज के एग्जाम्पल उठाए हैं मैंने, जो हम डेली अपनी लाइफ में करते हैं, समझ रहे हो ना। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ उन नोट्स को आप बार बार पढ़िए और वहाँ से आप जब थ्योरी को एक बार देखिए प्लेलिस्ट में जाकर, और देन उसके बाद इन एमसीक्यू को आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है ना। और सारे के सारे ओरिजिनल प्रीवियस ईयर है, ठीक है। तो इसका आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, स्कूल किस में आता है, हमारी सेकेंडरी एजेंसी में आता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
Which of the following technique has been proposed by Lev Vygotsky for teaching primary school children? जो प्राइमरी स्कूल के जो बच्चे होते हैं ना, उनको पढ़ाने के लिए लेव वाइगोत्स्की ने कौन सी टेक्निक दी थी? तो कौन सी दी थी? इंस्ट्रक्शनल स्केफोल्डिंग। यानी बच्चों को आप क्या कीजिए, हेल्प कीजिए। टीचर क्या होगा, एज ए फैसिलिटेटर होगा, यानी कि जब बच्चे को जरूरत होगी तभी वो आ जाएगा और बच्चे की क्या करेगा, हेल्प करेगा। किसके थ्रू? इंस्ट्रक्शन देख के। जैसे हमने पीछे एग्जाम्पल पढ़े हैं उनके अंदर भी यही चीज़ आई थी, ठीक है ना। तो आंसर हमारा ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, आंसर नंबर फर्स्ट। अब नेक्स्ट चलते हैं, Which of these is not a primary agent of socialization. देखिए मैंने प्राइमरी एजेंसी बोला था और प्राइमरी एजेंट बोला था। अब ऑप्शन देखिए, फैमिली, नेबरहुड यानी आपके पड़ोसी, पीयर्स और गवर्नमेंट। अब आप बोलोगे कि सर आपने तो ये बताया था कि जो फैमिली है ना सिर्फ और सिर्फ वो प्राइमरी एजेंट या प्राइमरी एजेंसी के अंदर आती है, और नेबरहुड और पीयर्स मैंने किस में बताए थे, सेकेंडरी एजेंसी में बताए थे। और देखो हमेशा एक चीज़ को याद रखना, जब भी हम क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं ना तो हमें ऑप्शंस के अकॉर्डिंग चलना पड़ता है, ठीक है। अगर आप देखते हैं तो ये तीनों फैमिली भी, नेबरहुड भी और पीयर्स भी, ये कहीं ना कहीं एजेंसी तो है ना, चाहे फिर वो प्राइमरी हो चाहे फिर वो सेकेंडरी हो। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार क्या है, गवर्नमेंट। तो सरकार कोई एजेंसी थोड़ी ना है सोशलाइजेशन की, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फोर। तो आप एक चीज़ को याद रखना, आप इस चीज़ में मत जाना प्राइमरी एजेंट कौन सा है या सेकेंडरी एजेंट कौन सा है। और मैंने बताया था एजेंसी को ही हम एजेंट भी बोल देते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे फैमिली हो गया, नेबरहुड हो गया, पीयर्स हो गया, बेशक ये सेकेंडरी के अंदर है लेकिन है तो एजेंसी ना। तो यहाँ पे हमारा चारों में से सबसे अलग आंसर क्या है, गवर्नमेंट है, सरकार है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, Lev Vygotsky theory of cognitive development, ये मैं आपको बता चुका हूँ। अब जो उसकी socio-cultural theory है उसी को हम कोग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी बोलते हैं। तो Lev Vygotsky theory of cognitive development is called a Khalistan theory as he argues that children learning takes place in a context. देखिए वही चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ, वही यहाँ पे इसने बता दिया। अब जो लेव वाइगोत्स्की की जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी है उसको हम क्या बोलते हैं, socio-cultural theory. जो चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा था ना वही चीज़ इसने क्वेश्चन के रूप में पूछ ली, ठीक है ना। यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी है लेव वाइगोत्स्की की, उसका दूसरा नाम क्या है, क्या है, socio-cultural theory. तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर नंबर थ्री। नेक्स्ट देखिए, When a teacher adjusts the support offered to a child to fit the child's current level of performance and to help her reach her zone of proximal development, the teacher is.
तो वही कर रहा है। अब जो टीचर है ना वो बच्चे की क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है। क्यों? ताकि बच्चा अपने लेवल पर पहुंच सके, ठीक है, जो चीज़ उसको अचीव करनी है वहां तक वो उसको पहुंच जाए। तो वो क्या देगा, बच्चे को स्केफोल्डिंग देगा, ठीक है। और स्केफोल्डिंग दी जाती है धीरे धीरे, ये टेम्परेरी होती है। जैसे जैसे बच्चा अपने लक्ष्य की तरफ जाता जाता है, हम स्केफोल्डिंग क्या कर देते हैं, धीरे धीरे कम कर देते हैं, यानी कि बच्चे की हेल्प करना कम कर देते हैं। थ्योरी के अंदर मैंने एकदम बेसिक एग्जाम्पल दिया है। जब छोटा बच्चा स्टार्टिंग में चलना स्टार्ट करता है तो हम उसकी उंगली पकड़ के चलाते हैं, ठीक है ना। और जैसे ही हमें लगता है कि हाँ अब ये खड़ा होने लग गया और कहीं ना कहीं चल सकता है, तो हम क्या करते हैं, अब अपनी उंगली उसके हाथ से हटा लेते हैं। हम बोलते हैं आप खुद चल के देखो, तो हम देखते हैं बच्चा खुद चलने स्टार्ट कर देता है। तो हम क्या कर रहे थे वहाँ पे, स्केफोल्डिंग कर रहे थे। अब बच्चे को हम स्टार्टिंग में क्या दे रहे थे, हेल्प दे रहे थे चलने में, और जैसे जैसे लगा कि हाँ अब बच्चा चल सकता है, तो हमने क्या किया, अपनी हेल्प को धीरे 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 क्या कर दिया, कम कर दिया, ठीक है ना। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, third number, scaffolding the child. तो देखिए टोटल जो क्वेश्चंस थे ट्वेंटी सिक्स ही क्वेश्चन थे पेपर वन के अंदर, जो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के अंदर हुआ था पीआरटी का, ठीक है ना। अब इसी तरह मैं जो लेवल टू का जो एग्जाम हुआ था दिसंबर के अंदर, वो भी मैं सारे के सारे वाइगोत्स्की के लेके आऊँगा, ठीक है ना। तो इसी तरीके से हम चीज़ों को करेंगे। तो आप पहले थ्योरी को प्लेलिस्ट में जाकर देखिए, देन उसके बाद इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। Thank you.